तू क्या कर रहा है अंदेरे में रहने की कोशिश कर रहा हूँ अंदेरे में? पर क्यों? 25 मार्च को अर्थावर है वो क्या होता है? अर्थावर एक इंटरनेशनल प्रोजेक्ट है जहां साल में एक दिन बिजली और बिजली पे चलने वाले उपकरण बंद रहते हैं एक गंटे के लिए इससे क्या होगा? गुड क्वेश्चन बिजली से पैदा होने वोना जो कार्बन डॉकसेड है वो अपने धर्थी के लिए हानिका रखे वो एक गंटे के लिए थम जाएगा कार्बन डॉकसेड? उससे क्या होता है? दोस्त अपनी जिन्दगी सिर्फ दो दिनों की है एक आज और एक कल और इन दो दिनों में धर्थी बुरा मान गई न तो न नर्क नसीब होगा न स्वर्क सीथे पाताल में जाएंगे धर्थी का क्लाइमेट चेंज हो रहा है जिसमें कारवन डॉकसाइड की मातरा बढ़ रही है और इस वज़े से धर्थी के वातावरण में गर्मी बढ़ गई है और थंडी कम हो गई है और कुछ साल अगर ऐसे ही चलता रहा तो बुकम, सुनामी, इन जैसे खतरना घटनाए बढ़ जाएगी लेकिन इसका एफ्यक तो कुछ साल बाद होगा ना थो तो तुम्हारे बात तुम्हारे परिवार को मिलेगा न हमें सिफ एक साल में एक गंड़ा अपने धरती मा को देना है उससे आने वाले पीडियों को ज़रूर फाइदा होगा लेकिन हमारे अकले करने से क्या होगा? बून बून से सागर बनता है सोचो, अगर सिटी के 1000 घर 1000 घर अगर इस अभियान में जुड़ गए तो हमारे पास 1000 गंटे हो जाएंगे और इस अभियान में हम अकले नहीं हैं 112 देश इस अभियान में जुड़े हुए जिन्होंने इलेक्ट्रिसिटी बंद रखने का अभियान चलाया हुआ है क्या इसके जान करें सबको है? शुरूवत तो हमें ही करने होंगी है हम अपने दोस्तों को परिवार को इसमें शामिर होने के लिए इंस्पार करेंगे हाँ यार में भी सोशल मेडिया के माद्यम से जादा से जादा लोगों तक पहुचने की कोशिश कुरूँगा एक मिनिट मेरा होने लोगों булоरी के मया याıs, osob कि झादो कि जादा मैं गादा 5 जादा मैं 958- मेरार से ऊची को से जादा मैं numero 5 टुरूदיות के जादा से जादा से टूगे मैं मिन users को परिएे से प्राइब भाईब प्राइब प्राइब वाईब प्राइब यह जढ़ वह झाल झाल